गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम अपने थर्ड वीडियो में lesson number ten bird stock के थर्ड वीडियो में हम Grammer पोर्शन को देखेंगे। जैसे सिक्स नंबर दिया देखिए vocabulary, a write sound of the birds in the place given using help box. तो यहाँ पे बॉक्स में कुछ, अ, वर्ड्स दिए हुए, उनकी सहायता से हमको इन फिल इन द ब्लैंक्स को भरना है, है ना। तो यहाँ पे देखो पहले क्या आता है, जैसे स्पैरो चिप चिर्प करके आवाज़ करता है, ठीक है। सेकंड है क्रोस, क्रोस क्या करता है, काव करके आवाज़ करता है। थर्ड है डक, डक क्या करता है, क्वैक करता है, है ना। फोर्थ क्या है, आउल, आउल क्या करता है, हुट करके आवाज़ करता है। फिफ्थ है डव्स, डव्स क्या करता है, कू करके आवाज़ करता है। पैरोट, पैरट्स है ना, पैरट्स क्या करता है, स्क्रिच करके आवाज़ करता है। बी है write the name of the part of the body of the bird. तो देखिए यहाँ पे एक बर्ड का चित्र दिया हुआ है और उस बर्ड के कि कुछ बॉडी पार्ट्स को हम के नाम हमको यहाँ पे देख के लिखना है। तो देखिए सबसे पहला क्या दिया हुआ है, फीदर, फीदर मीन्स होता है पंख। उसके बाद नीचे आ जाइए टेल, टेल होता है उसके पूंछ। उसके बाद देखिए आइस, फिर उसके बाद है बिक, और उसके बाद है उसका शार्प क्लॉथ। सी है मैच लिस्ट, यहाँ पे दो कॉलम दिए हुए हैं, list of the things that bird eat, list of the things that we eat. मतलब यहाँ पे हमको कुछ लिस्ट बनाने हैं जो कि बर्ड खाते हैं और कुछ लिस्ट ऐसे बनाने हैं जिसे, अम, हम खाते हैं, मतलब हम इंसान खाते हैं। तो बर्ड जो खाते हैं वो क्या है, सीड, इंसेक्ट और फ्रूट्स। मतलब सीड मतलब फ-, अम, बीज, और इंसेक्ट मतलब कीड़े मकोड़े, और फ्रूट्स मतलब फल। और यहाँ पे जो इंसान खाते हैं राइस मतलब चावल, चपाती मतलब रोटी, और वेजिटेबल मीन्स हो गया आपका, आ, सब्जी, सब्जी। उसके बाद सिक्स यहाँ पे दिया हुआ है, this is a Pinky who want to reach home, trace her way to home, speak that instruction, instruction while tracing the route. तो go stop turn right left turn. मतलब हमको क्या करना है यहाँ पे देखिए कुछ खोजने के लिए दिया हुआ है, पिंकी को उसके घर तक पहुँचाना है। तो हमको यहाँ से ऐसे रास्ता बनाते हुए पिंकी के घर तक पहुँचाना है। इसे आप अपने बुक में कीजिएगा। Okay, thank you.